हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका, आपके अपने चैनल उप्चार नुषके में हम उप्चार नुषके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अउपडेट करते हैं होली का पर्व सुकसम्रती और भाईचारे का पर्व माना जाता है इस दिन होली खेलने के बाद होली मिलन की परंपरा सदियों पुरानी है। साल 2020 में 9 मार्च को होली का देहन और 10 मार्च को रंगवाली होली मनाई जाएगी ऐसे में इस बड़े और खास पर्व के दोरान हमारे घर का वास्तु बहुत माईने रखता है। वास्तु अनुसार इस पर्व में घर का वास्तु ऐसा होना चाहिए जो हमारी लाइफ और घर में पॉजिटिव एनरजी को आकरशित करे। आज हम इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे वास्तु टिप्स बताने जा रहे हैं जो आपको होली के दिन विशेश रूप से करने चाहिए तो आईए जानते हैं ये जरूरी वास्तु टिप्स क्या हैं। गणेश जी को ठंडाई भोग लगाएं। होली के त्योहार में ठंडाई का विशेश महतो होता है वास्तु की माने तो इस दिन ठंडाई बाटने से पहले प्रथम पूज और सुक सम्रिद्धी के दाता भगवान गणेश जी को ठंडाई का भोग लगाएं। माननेता है कि आज के दिन गणेश जी की आरादना और उन्हें ठंडाई अलपित करने से घर में खुश्यां आती हैं। दिलाने वाला माना जाता है। वास्तो नुसार यदि आप होली पर घर की पूर्व दिशा की दिवार पर उकते हुए सूरज की तस्वीर या पेंटिंग लगाते हैं तो इसके प्रभाव से ना सिर्फ आपके रिष्टे मजबूत होते हैं बलकि आपको समाज में मान समान की प्राप्ती भी होती है। विंट्चाइम लगाएं। फैंक्सुई में विंट्चाइम शुक्ता का कारक और गुड्लक माना जाता है। यह एक ऐसा गुड्लक चिन हैं जिसकी धीमी धीमी आवाज ना सिर्फ आपको मुहित करती हैं बलकि आपको मानशिक शामती भी प्रदा करती है। इसके प्रभाव से आपको बहतर परिणाम जीवन में प्राप्त होने लगते हैं। इसलिए इस बार होली पर विंट्चाइम जरूर लगाएं। मुखिद्वार पर पौंधे लगाएं। किसी भी घर का मुखिद्वार घर का सबसे एहम इस्सा माना जाता है क्यों मन को शेतलता देने के साथ ही घर में पॉजिटिव एनरजी के प्रवाह को भी बढ़ाते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना